नमस्का मेरे किसान भाईयो आप देख रहो अग्रो फार्मिंग इंडिया चैनल मेरे किसान भाईयो मैं देबार्ध वाज और हमेशा की तरह आपको आज की वीडियो में कुछ न्या सीखने को मिलेगा आज की वीडियो के अंदर हम आपको बताने जा रहे नीम्बू की भागवानी से नॉर्मल से नॉर्मल किसान आखिर कितना पैसा कामा सकता है तो वीडियो को शुरू करता है तो मेरे किसान भाईो नीम्बू की भागवानी लगाने से पहले आपको पता होना चाहिए है कि आखिर क्아कर आपको अपनी लेंड के अंदर कितना पौधे लगाने हैं हम बात करते हैं एक कट्ड की कई किसां कॉई का इसे एक कि अनदर कितना पौधे लगाएं नीबू की तो मैं आपको बता देता हूं कि आप एक करकींद-धियौ और जब आप बात करते है वेराइटी की तो जब आप वेराइटी चूज करोगे तो मतलब आपको मार्केट में आप जाओगे तो आपको अलग-अलग वेराइटी देखने को मिलेगी एक से बढ़करी वेराइटी देखने को मिलेगी गोवर्मेंट की वेराइटी भी आपको लग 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 वेराइटी बताएगी कि यह वेराइटी लग लो तो आपको जब भी आप वेराइटी चूज करें तो आप बारामासी वेराइटी में कोई वेराइटी चूज करें कहीं कि बारामासी में कहीं कि आपको हर सीजन के अंदर प्रोडक्शन देखने को मिलेगा नीम निबू का आज की रेट करेबं 300-400 रुपे किलो जा रही है तो आप जब भी यह ना वेराइटी चूज करो तो बारामाची वेराइटी के अंदर कोई चूज करो और भी आप कर्शी विश्यसग्य से राय जरूर ले जब भी आप वेराइटी लगाओ क्या है कि आपकी पहले जमिन की रिपोर्ट चेक करो आप फिर डौक्टर से पूचो कि कौन से वेराइटी मेरी जह आपे सूठेबल रहेगी तो कभी भी आप वेराइटी लगाए कोई भी की तो आप डौक्टर से रहाए ज़रूर ले कर्शी डॉक्तर से रहा हम अब बात आती है कि मतलब सबसे प को पता रहना चाहिए तो आप कर्शी डोक्टर से इसके बारे में भी राय जोरूरल में जब भी आप निमवु के पोदे लगाए तो उसका आपको कर्शी डोक्टर से रेगुलर रहा आपको चेक अप कराना चाहिए करवाम जैसे दो तिन मेंने के अंदर एक बार आप चेक अप जरूर करा है कि इसके अंदर कोई रोग वगेरा तो नहीं आ रहा कि यह रोग फैल ना जाए और भी निम्भू के अंदर रोग ना चला जाए तो आपको चेक अप द्यान रखे निम्भू की आप केमिकल फार्मिंग ना करें आपको केमिकल फार्मिंग में आपको बहुत बड़ा वाला लॉस लग सकता है निम्भू के अंदर आपको नीमा टोड जैसी बिमारी देखने को मिल सकती है और भी मतलब बहुत सी मतलब बिमारी देखने को मिल सक तो आप जब भी farming करें, chemical ना करे, organic farming करें नीम्बु की, अगर आप organic नीम्बु की farming करोगे तो जैसे कि एक साल में नीम्बु का पोदा दो बाए production देगा, तो दो बाए production देगा तो करें हम 40 kg नीम्बु आपको एक पोदे से देखने को मिलेगे, एक साल में, अगर आप 2 बार harvesting करते हो तो नीमव की, एक साल में आपको एक पोदे से 40 kg नीमव का production देखने को मिलेगा, और भी से ज़्यादा मिल सकता है, मैं आपको normal से normal production बता रहूं मैं इस से ज़्यादा भी मिल सकता है, लेकिन अभी हम बात कर रहा है normal production की, तो मतलब 40 kg नीमव एक लेकिन अभी लेथे 80 kg से बाव से, नॉर्मल नीमव के बाव, तो अगर आप इसको multiply करोगे तो करीवं 3200 रुपे एक पोदेखा हो गया, और अगर आप एक एकड़ में करते हो तो पूरे 500 पोदेख से आपको मिल जाएगी पूरी total earning calculation करोगे तो करीवं 8 लाक रुपे, कौन purity Children. आप और गनिक farming करते हो तो चैंहें तो कडनी करोगे तो आपको इस्से जादा भी मिल सकता है मैं आपको minimum से minimum बता रहा है, न नॉर्मल में आपको, कोई जयादा नहीं बता रहा है तो, minimum से minimum बता रहा है इससे आपको ज्ज़्सान भाई यदेखने को मिलेगा बाए जा रहे हैं तो भाव तो आपको तेज देखने को मिलेगा हाँ मिलेगा डिमांड बहुत जाद souffppers निवकी तो बहुद अच्छा बाव to आपको देखने को मिलेगा है मिलेगा मिरिक सार बाई को आप भी आज से अपने planning व गिरह गरा है की खेती की आ खिर आगे क्या केना है अच्छे तक्नीक से आपकेटि करें औरगनेग फार्मिंग करें ये ही मिशन है भी कि औरगनेगदijnकी का उप सब का तो इस औरगनेग को आगे बड़ा सफgers जेवान जे खिसान बंदे मातरम